नमस्कार, Good Luck Tips में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अर्पित। दर्शकों, रोज लेकर आते हैं हम आपका दैनिक राशिफल, बताएंगे आज क्या नया होने वाला है आपके दिन में। आपका दिन अच्छा होगा, साथ ही क्या लाभ दिलाएगा बताएंगे आपकी परेशानियों से बचने के कुछ आसान से टिप्स आपके इस पसंदीदा कार्यक्रम Good Luck Tips में। दर्शकों, क्या करना है आपको आज के दिन को सफल बनाने के लिए, साथ ही क्या कहता है आज का दैनिक राशिफल, इसे बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिष आचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय Shri Hari. Very good morning to all.
दर्शकों, आप सभी पंडित जी से जान सकते हैं आपकी परेशानी और मुश्किलों से निकलने का हल, बस कुछ आसान से उपायों के साथ। उसके लिए बस आपको हमें कॉल करना होगा। हमारा नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होता रहेगा। कॉल करने के साथ बस आपको हमें अपना नाम, जन्म की तारीख, जन्म का समय और जन्म का स्थान बताना है। तो बस देर किस बात की, उठाइए अपना फोन और कर दीजिए हमें कॉल। चलिए उससे पहले जान लेते हैं क्या कहता है आज का दैनिक राशिफल आप सभी के लिए।
Good luck tip कार्यक्रम के सभी दर्शकों के ऊपर भगवान श्री हरि का, माँ लक्ष्मी का, माँ बगलामुखी का, आपके पितृदेवता का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहे। आप सभी का कल्याण हो। आइए जानते हैं कि कैसी रहेगी आज के दिन आपकी ग्रहों की चाल, सितारों की चाल, क्या कहती है आज के दिन किस्मत आपकी। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना है, क्या नहीं करना, इन सब पे ध्यान रखें, इन सब पे चर्चा करेंगे। साथ ही जानेंगे आज से शुरू हो रहे पितृपक्ष के बारे में। तो शुरुआत करते हैं आज के दैनिक राशिफल के साथ में। प्रथम जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज कोई ऐसी सिचुएशन या कोई ऐसी बात आपके सामने आ सकती है जिससे आपकी जो सोच है या जो आपकी प्लानिंग है वो चेंज हो सकती है। और वो जो सोच में जो चेंजेज हैं, प्लानिंग में जो चेंजेज हैं, it will be much better for you, it will be positive for you, सकारात्मक रहेगा आपके लिए। आज किसी भी प्रकार की सिचुएशन से लड़ने की बजाय उसमें अपने आप को ढालने का प्रयास कीजिएगा। And you have to focus on your work. आज के दिन की सफलता के लिए गणेश जी महाराज को दुर्वा अर्पण करके दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। अगली जो राशि वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, चूंकि हम लोग मनुष्य हैं, हमारे लाइफ में अगर देखें तो कदम कदम पर हमें रुकावटों का सामना करना पड़ता है। और वो जो रुकावटें आती हैं, क्यों आती? क्योंकि हमारे अंदर कहीं ना कहीं आत्मविश्वास की कमी हो जाती है।
तो आज कुछ इस तरह की सिचुएशंस हमारे साथ हो सकती है। तो हमें करना क्या है, हमें अपने आप के ऊपर पूरा भरोसा बनाए रखना है, कॉन्फिडेंस लेवल जो है उसको बनाए रखना है और किसी भी ऑफिस की पॉलिटिक्स में या गॉसिप में आज आपको शामिल नहीं होना, इस बात का ध्यान रखिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए गौ माता को पालक खिलाइएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। अगली जो राशि वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, फालतू की बातों में आज समय मत गंवाइएगा, व्यर्थ चिंता मत कीजिएगा, परिस्थितियों के प्रति अनासक्ति का भाव रखें। जो हो रहा है वो ईश्वर की मर्जी से हो रहा है। जब आप ऐसी सोच रख लेते हैं तो इससे आपको लाभ होता है। नेगेटिव थॉट से, नेगेटिव अप्रोच से आज बचना है और नेगेटिव सोच रखने वाले लोगों से भी आज आपको दूर रहना है। आज के दिन की सफलता के लिए भोलेनाथ की आराधना करके दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
पंडित जी, आगे की राशि में तरफ बढ़ने से पहले एक दर्शक जुड़ी है, बीकानेर से ज्योति है, जो कि अपने पुत्र राजेश के लिए जानना चाहती है। राजेश की जन्म की तारीख और जन्म का समय नहीं पता है पंडित जी, लेकिन उन्हें। ज्योति जी आपका बहुत बहुत स्वागत है, सवाल पूछिए, अपना सवाल पूछिए ज्योति जी।
हाँ पंडित जी प्रणाम।
जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा। पंडित जी मुझे मेरा नाम ज्योति है और मुझे मेरे लड़के के बारे में पूछना है।
हम्म,
हाँ, और अक्टूबर महीना आती नहीं जनवरी अट्ठाईस साल उम्र पूरी हुई और भी आप भी एक डावड़ो हाथ है जिको थोड़ो आठ नौ साल में थोड़ो कमजोर है और भी कोई बच्चे है तो आप बताइए। और उनके लिए मेरे लिए रिश्तो ही आए लड़के के लिए भी नाम छोरी रो अन्नू है।
नाम कही है
अन्नू।
अनु। अच्छा, देखिए ज्योति जी, जो आपका बच्चा है राजेश, चूंकि तारीख समय पूरी क्लियर नहीं है, प्रश्न कुंडली की हम बात करते हैं, प्रश्न कुंडली बनाते हैं इस बच्चे की, तो प्रश्न कुंडली अगर बनाते हैं तो हम ये देखते हैं कि इस बच्चे की राहु की महादशा चल रही है और राहु की महादशा जो है वो पिछले सात साल से चल रही है। राहु मतलब सांप, सांप कैसा होता है? सांप टेढ़ा चलता है। उसी प्रकार जब राहु की महादशा होती है तो इंसान के जीवन में उतार चढ़ाव आने शुरू हो जाते हैं। ठीक इसी प्रकार सर्प दशा का जो असर है वो इस बच्चे की जन्म कुंडली में आया है और उसके कारण इसके जीवन में शारीरिक, आर्थिक, मानसिक रूप से उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। यदि आप चाहते हैं कि इसके उतार चढ़ाव खत्म हो, शारीरिक, आर्थिक, मानसिक सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिले, एक बार इस बच्चे के उज्जैन भेज के वहां पे कालसर्प दोष की पूजा करवा दीजिए। एक राहु का रत्न आता है, गोमेद बोलते हैं, सवा पांच रत्ती का गोमेद चांदी के अंदर रविवार के दिन मध्यमा उंगली के अंदर इसको धारण करवा दीजिए। पास में कोई रविवार के दिन भैरू जी का मंदिर हो पास में, वहां पर इस बच्चे को बोलिए कि दर्शन करने जाए, दाल की कचौरी, दही और इमरती चढ़ाएं। कम से कम ग्यारह रविवार करें, निश्चित तौर पे काफी फायदा होगा। और जहां तक अनु और राजेश की जन्म कुंडली मैचिंग का सवाल है, नाम के हिसाब से मिलान होता है, आप विवाह कर सकते हैं।
पंडित जी अभी के लिए कोटा से भी एक दर्शक जुड़ी हैं, गीता जी है, पुत्र महावीर के बारे में जानना चाहती है। महावीर की जन्म की तारीख है छह नौ सत्यासी और जन्म का समय है दोपहर का तीन बजकर दस मिनट का। गीता जी स्वागत है आपका, सवाल पूछिए। सवाल पूछिए गीता जी। पंडित जी लगता है कि संपर्क उनका कट गया है हमसे। एक्चुअली पंडित जी उनका जो पुत्र है महावीर, उसकी शादी हुए नौ साल बीत चुके हैं, लेकिन अभी भी पुत्र या फिर पुत्री रत्न की प्राप्ति नहीं हुई नहीं हुई है, उन्हें संतान नहीं हो रही है बेसिकली। उनकी वाइफ का नाम पिंकी है। और
देखिए बेटा गीता जी, आपके बच्चे की जन्म कुंडली के साथ साथ में यदि आपके बहू की भी तारीख समय मिलता तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहता। अगर हम आपके बेटे बेटे की जन्म कुंडली का विश्लेषण करें तो इसके संतान घर का जो स्वामी है, आपके बच्चे की जन्म कुंडली के अंदर संतान घर का जो स्वामी है वो है मंगल। वो इसकी कुंडली में अस्त है। अस्त होने का मतलब ये होता है जिस प्रकार सूर्य भगवान अस्त हो जाते हैं, गर्मी रोशनी सब खत्म हो जाती है, उसी प्रकार इसकी जन्म कुंडली के अंदर संतान घर का मालिक मंगल अस्त है। इसको बोलिए कि एक सवा छह रत्ती का तिकोना मूंगा अनामिका उंगली के अंदर चांदी के अंदर मंगलवार के दिन धारण करें। मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करें। और आपकी बहू को बोलिए, बड़ा सुंदर और बड़ा अचूक उपाय है। एक हमारा पुराना एपिसोड भी है जिसके अंदर षष्ठी देवी का हमने स्त्रोत बताया था। मैं दावा करता हूं कि यदि स्त्रोत का लगातार छह महीने श्रवण कर लें तो निश्चित तौर पे मृत्युत्सा नारी, यानी मृत्यु के समान जिसका शरीर बिस्तर में पड़ा हो, खाली वो स्त्रोत के श्रवण मात्र से संतान प्रसव करने की क्षमता को प्राप्त कर लेती है। तो वो आप किसी को भी बोल के YouTube पे आप उसको चेक करवा सकते हैं। और दूसरा जो सबसे सरल उपाय है वो उपाय यह है, आपकी बहू को बोलिए कि पास में कोई गौशाला हो वहां पर प्रतिदिन उसको जाना है और उस वक्त जाना है जब गौ अपने आ, बछड़े या बछड़ी को दूध पिला रही हो, लाड लड़ा रही हो। उस वक्त जब वो बछड़े या बछड़ी को दूध पिला रही हो, उस वक्त गौ माता की परिक्रमा करनी ग्यारह इक्कीस। इस प्रार्थना के साथ, इस मंत्र के साथ, मंत्र जो है ओम सुरभ्यै नमः। प्रार्थना यह है कि हे गौ माता, जिस प्रकार आप अपने बच्चे को लाड लड़ा रही हैं, दूध पिला रही हैं, ठीक उसी प्रकार का सौभाग्य मुझे प्रदान करे।
लगातार चालीस दिन तक इस प्रकार परिक्रमा करवाइए। निश्चित तौर पर गौ माता की कृपा से आपकी जो पुत्र वधू है वो बहुत जल्दी गर्भवती होगी। ये सरल उपाय करवाइएगा। बाकी आगे और अगर डिटेल मिले तो बहू की वो भी मुझे बताइएगा।
तो दर्शकों, अगर आपको भी कोई समस्या है जिसका आप समाधान जानना चाहते हैं तो आप भी हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होता रहेगा। पंडित जी के लिए भीलवाड़ा से भी एक दर्शक जुड़े हैं, नवनीता हैं और पंडित जी की जन्म की तारीख है उनतीस दस अठहत्तर और जन्म का समय है शाम का छह बजकर दस मिनट का। नवनीता, आपका बहुत बहुत स्वागत है, प्रश्न पूछिए।
हाँ जी गुरु जी, जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्णा बेटा।
मैं मेरी गवर्नमेंट जॉब के बारे में पूछना चाहती थी।
हम्म हम्म
मैं कब से ही ट्राई कर रही हूँ लेकिन अभी हो नहीं रहा मेरा सिलेक्शन, तो क्या हो जाएगा मेरा इसमें?
क्या अभी क्या कर रही हो?
मैं अभी प्राइवेट बच्चों को कोचिंग करवाती हूँ।
अच्छा, उसके साथ साथ में अभी कंपटीशन कौन सा दे रही हो?
मैं इसी के टीचिंग लाइन में जाना चाहती हूँ।
उसके अलावा और कोई कंपटीशन नहीं दिया है?
नहीं।
देखो ठीक है। देखो नवनीता, आपकी जन्म कुंडली बहुत अच्छी है। आपके भाग्य स्थान का जो मालिक है गुरु उच्च का होके बैठा है। मेरा ये मानना है टीचिंग लाइन के अलावा भी, टीचिंग लाइन के अलावा R S, I S, banking competition भी आप दे सकते हैं। और अभी इस वक्त आपको शनि की साढ़े साती चल रही है। बोलता नाम जो है वो आपका वृश्चिक राशि है और जन्म से आपकी जो है वो कन्या राशि है। तो बोलते नाम पे शनि की साढ़े साती चल रही है। इक्कीस अक्टूबर के पश्चात में कुछ सुधार होता हुआ दिखाई देगा। दो हज़ार अठारह में आपकी सरकारी नौकरी लगने के पूरे पूरे योग हैं। आपकी कुंडली बहुत अच्छी है। सिर्फ आपके एक जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम ये है, आपका शनि खराब है। एक लोहे का छल्ला मध्यमा उंगली के अंदर धारण करके रखें। सूर्यास्त के बाद में, अंधेरा होने के बाद में दूध, दही, चावल, सफ़ेद चीज़ों का सेवन बंद कर दें। सफ़ेद कपड़ों का सेवन बंद कर दें। सफ़ेद चादर पे सोना बंद कर दें अंधेरा होने के बाद में। कलर चेंज करके आप खा सकते हैं, यानी सफ़ेद कलर में आपको कुछ भी नहीं खाना है। बच्चों के गले में जो चांदी का चंद्रमा पहनाते हैं, ऐसे आठ चंद्रमा ले आइए। हर सोमवार को एक एक चंद्रमा भोलेनाथ के मंदिर में जाके शिवलिंग पर अर्पण कीजिए। आठ सोमवार ऐसे कीजिए, जो आपका शनि से संबंधित जितना भी दोष है वो खत्म होगा। और उसके साथ साथ में यदि संभव हो तो आप शनिवार के दिन एक कांसे के बाटके में सरसों का तेल भर लें, अपने चेहरे की परछाई डालें, उस तेल को एक मिट्टी के दीपक में लेके जला दें। सात शनिवार ये उपाय कीजिए। विद इन ए ईयर आपकी गवर्नमेंट जॉब लगेगी। सरकारी नौकरी के पूर्ण योग हैं। भाग्य बहुत अच्छा है, कुंडली बहुत अच्छी है। सूर्य नीच का है, नियमित रूप से सूर्य भगवान को जल अवश्य अर्पण करें।
तो चलिए दर्शकों भी आगे बढ़ते हुए आप जान लेते हैं आज क्या कुछ खास है कर्क, सिंह और कन्या राशि वाले जातकों के लिए।
कर्क राशि की बात कर लेते हैं। यदि आज कोई बात आपके अनुकूल नहीं हो, सिचुएशन आपके अनुकूल नहीं हो, आपके फेवर में नहीं हो, तो परेशान मत होइएगा। परेशान होने की बजाय ये सोचिएगा कि उस बात को अपने अनुकूल कैसे करें, उस सिचुएशन को अपने फेवर में कैसे करें, इस बात के ऊपर ध्यान दीजिएगा।
क्योंकि हर परेशानी का हल तब मिलता, हर परेशानी का सॉल्यूशन तब मिलता है जब हम उस परेशानी को, समस्या को नकारने की बजाय उससे स्वीकार करते हैं, समझते हैं, तब जाके उसका सॉल्यूशन मिलता है। आज के दिन की सफलता के लिए गणेश जी के दर्शन करके दिन की शुरुआत कीजिएगा। अगली जो राशि सिंह राशि। हर सिचुएशन में, हर परिस्थिति में अपने आप को स्थिर बनाए रखिएगा। किसी की बातों में इतना मत खो जाइएगा, इतना प्रभावित मत हो जाइएगा कि उसका असर आपकी स्टेबिलिटी पर पड़ने लगे। दूसरों के विचारों को सुने पर ग्रहण वही करे जो आपको उचित लगता हो। आज के दिन की सफलता के लिए हरी सब्जियों का सेवन कीजिएगा। अगली जो राशि कन्या राशि। आज अपने मन में स्थिरता बनाए रखिएगा, शांति बनाए रखिएगा, मेडिटेशन को अपने जीवन का हिस्सा बनाइएगा। बहुत ज़्यादा डीपली किसी बात को मत लीजिएगा, किसी ने कुछ कह दिया तो दिल पे मत लगाइएगा, क्योंकि कई बार कोई बात ऐसी हमारे दिल में बैठ जाती है कि वो रोग का कारण बन जाती है। हरे वस्त्र धारण करके आज के दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
तो दर्शकों फिलहाल के वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा, जल्द वापस हाजिर होते हैं आपके इस पसंदीदा कार्यक्रम Good Luck Tips में।